तीसरे इंपोर्टेंट एक बड़ी चीज मुझे ये लग रही है इसके पीछे रीजन कि हो सकता है कॉंग्रेस के अंदर ही कोई ऐसा धड़ा हो जो राहूल गांधी से शुटकारा पाना चाहता हो अब डायरेक्ट मुपे तो कोई बोल नहीं सकता ओपन फाइट कर नहीं सकता है तो कुछ इस तरीके से करके कहीं नहीं वो शड़यंत रच रहा हो राहूल गांधी के इनको ऐसे करके पॉलिटिकली एयोग ये कर दिया जाए चाह साल के लिए अगर ये चुनाओं नहीं लल पाते हैं और बावन पत्पन साल के हैं तो पॉलिटिकल करियर आलोस खतम हो ग है कि लिए मैं माल लेता हूं हो जाए लेकिन इस चीच की डारंटी क्या है हो सकता है सिचुएशन और भी खराब हो जाए वह इसलिए खराब हो जाए क्योंकि जो भी इनके विपक्ष में पॉलेटिकल पार्टियां है इन्कूडिंग इनके सहयोगी दल आज की डेट में कॉ हट माइको लेबल पर चला गया है पहले यह होता था चुनाओं में एक भई चुनाओं करनाम आ गया हार जीत का फैसला हो गया तारी पार्टियां मिल जूल के रहती थी लेकिन अब एक सब्सक्राइब युद्ध चलता रहता है एक दूसरे को कमजोर करने का किसी भी तरीके से कि अपले खांदान के प्यास की गरिमा को मेंटेन नहीं किया यहाँ पर तो यह चीज़े ऐसी है जिससे कि मुझे मैं ये मानता हूं कि ये राहूल गांधी की एक भूल है ये चीजे करने पर मैं राहूल गांधी खुट बोलते हैं मैं मोहबत की दुकान कोल गा हूं मैं बो अगर कोई चीज पहुच जाती है तो हां पे आदमी को बहुत गंभीर और संजीदा हो जाना चाहिए, देश चाहे कोई भी हो, चाहे इंडिया हो, चाहे जो भी हो, चाहे जो भी हो, यहां पे राहूल गांधी में चूपती है.